हेलो दोस्तों, सी 9T2 में आपका स्वागत है। आज का हमारा नया टॉपिक है what is energy and what is its unit. और दूसरा पार्ट हम देखेंगे कि laws of in conservation of energy क्या होता है। कुछ एग्जाम्पल के जरिए हम समझने की कोशिश करेंगे laws of conservation of energy. आप वीडियो के लास्ट तक बने रहे ताकि आपको ये इंफॉर्मेशन मिल पाए। सबसे पहले तो हम देखेंगे कि Energy क्या होता है। The ability to do the work is called energy. मतलब क्या होता है इसका कि काम करने की सलाहियत को हम Energy कहते हैं। मतलब अगर काम होना है तो Energy की रिक्वायरमेंट है। आप देख सकते हैं कि अगर इस गाड़ी को ठेलना है तो इस शख्स के अंदर हमें Energy चाहिए, और गाड़ी जैसे ही मूव होगा तो उसमें डिस्प्लेसमेंट होगा, और डिस्प्लेसमेंट होगा तो मेरा वर्क डन होगा। तो वर्क डन के लिए हमको Energy की रिक्वायरमेंट है। तो हम देखे हैं कि काम करना है तो Energy लगेगा। The ability to do the work is called energy. दूसरा पार्ट हम देखते हैं यूनिट। यूनिट क्या होता है? सीजीएस सिस्टम में इसकी इकाई, इसकी यूनिट अर्ग होती है। और दूसरा एक सिस्टम क्या है? SI system. SI system में इसकी इकाई, इसकी यूनिट जूल होती है। अब तीसरा पार्ट देखते हैं हम laws of conservation of energy. क्या होता है laws of conservation of energy, इसे हम जानने की कोशिश करेंगे। दोस्तों आपको मालूम है कि इस जमीन पे, इस पृथ्वी पे, इस अर्थ पे हर सोर्स का, हर सोर्स ऑफ Energy कहाँ से आता है? ये सोर्स जो है एक ही है, सिंगल पॉइंट, वो है sun. Sun is the all source of energy in this earth. तो laws of energy of conservation क्या कहता है कि energy can not be created not be destroyed, it can be transferred from one form to another. कुछ एग्जाम्पल्स के जरिए हम समझते हैं। टॉर्च जो हर किसी के घर में होता है, टॉर्च में क्या होता है, केमिकल रिएक्शन, उसमें केमिकल्स रहता है बैटरी में, केमिकल रिएक्शन बैटरी में होता है, और वो बैटरी में केमिकल रिएक्शन की वजह से इलेक्ट्रिकल Energy जनरेट होता है, और वो इलेक्ट्रिकल Energy क्या होता है, लाइट Energy में कन्वर्ट होता है, एंड then light Energy जो है हीट Energy में कन्वर्ट होता है। तो यहाँ पर टॉर्च में जो है हमारा laws of conservation of energy is applicable, क्योंकि यहाँ पे energy one form to another form में कन्वर्ट हो रहा है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं हम, लाउड स्पीकर। आपने देखा होगा कि शादी या किसी प्रोग्राम में लाउड स्पीकर की ज़रूरत होती है, बट लाउड स्पीकर में कौन सा Energy किस Energy में कन्वर्ट होता है हम देखते हैं। यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रिकल Energy साउंड Energy में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे क्या होता है हमें हाई साउंड सुनाई देता है।
तीसरा देखते हैं एग्जाम्पल डीजल जनरेटर। बहुत सारे प्रोग्राम्स या फिर शादी या फिर किसी फंक्शंस में जो है डीजल जनरेटर की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन ये जनरेटर में भी Energy कन्वर्ट होता है। ये जनरेटर में क्या Energy कन्वर्ट होता है, इसमें मैकेनिकल Energy इलेक्ट्रिकल Energy में कन्वर्ट हो जाता है। इसके बाद हम तीसरा एक और एक एग्जांपल देखते हैं फोटोसाइंथेसिस। दोस्तों हमने पढ़ा था फोटोसाइंथेसिस क्या होता है, इसमें कुछ रिएक्शन होता है। ये रिएक्शन कैसे होता है, रिएक्शन के लिए हमको चार चीज़ की ज़रूरत होती है, लाइट, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और क्लोरोफिल, जो पौधों के पत्तों में होता है। तो पौधों में के पत्तों में एक केमिकल रिएक्शन होता है जिसके लिए हमको लाइट की ज़रूरत होती है, और ये लाइट जो है केमिकल Energy में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे पौधे जो है अपने लिए फूड तैयार करते हैं। Hope the video is useful to you. अगर आपको और वीडियो इसी तरह का जानना है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you.